Welcome to exam time. आज है तेरह अप्रैल 2020 और आज हम लोग साप्ताहिक एक्सप्रेस के अंतर्गत सात से 12 अप्रैल 2020 के बीच के जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बन सकते हैं, वो सभी आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी वीडियो की सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे जल्द से जल्द। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है हीरो टू एनिमल्स अवार्ड। ये हैं उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक। अब यहाँ से ये क्वेश्चन बनता है कि इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित क्यों किया गया है? तो अभी यह पुरस्कार अधिकार संस्था पेटा इंडिया ने प्रदान किया है। किसने किया है? पेटा इंडिया ने। लॉकडाउन के दौरान पूरे राज्य में सामुदायिक पशुओं को चारा खिलाने हेतु धन आवंटित करने के लिए यह पुरस्कार दिया गया है नवीन पटनायक को। अब यहाँ बात आई नवीन पटनायक की, जो कि उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। यहाँ के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। और यहाँ की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा की कैपिटल कहाँ है? भुवनेश्वर। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कोरोना महामारी से लड़ने हेतु हाल ही में आईएएस एसोसिएशन द्वारा किस पहल की शुरुआत की गई है? तो इसका सही जवाब है करुणा। करुणा का फुल फॉर्म याद रखना है, civil services association reach to support in natural disaster. एक बार फिर से, civil services association reach to support in natural disasters. अब यहाँ बात आई आईएएस की, तो आईएएस का फुल फॉर्म क्या होता है? Indian administration service. Indian administration service. और आईएएस की स्थापना कब हुई है? तो 26 जनवरी 1950 में आईएएस की स्थापना हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने कौन सा पूर्ण शरीर कीटाणुरोधक कक्ष विकसित किया है? एक पूर्ण शरीर कीटाणुरोधक विकसित किया गया है जिसमें कि पूरी तरह से शरीर के जो भी कीटाणु होंगे उनका नाश हो जाएगा। इसका सही जवाब है पर्सनल सैनिटाइजेशन इनक्लोजर। ये किसने लॉन्च किया अभी? डीआरडीओ ने इसे विकसित किया है। अब यहाँ बात आई कि ये पर्सनल सैनिटाइजेशन एनक्लोजर है क्या, तो ये स्वास्थ्य कर्मियों की स्वच्छता हेतु बनाया गया है। यह एक वॉक थ्रू सेटअप है जो एक बार में एक व्यक्ति को साफ कर सकता है। और ये क्यों बनाया गया है? तो जितने भी स्वास्थ्यकर्मी हमारी सेवा में लगे हुए हैं उनकी स्वच्छता के लिए बनाया गया है। यह सबसे पहले अहमदनगर में विकसित किया गया। याद रखना है कहाँ विकसित किया है? अहमदनगर में। अब बात आई यहाँ पर डीआरडीओ की। डीआरडीओ के बारे में जानते हैं। डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है? Defence research and development organisation. DRDO की स्थापना कब हुई? 1958। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की नवीनतम रैंकिंग में कितने स्थान पर बरकरार है? इसका सही जवाब है दूसरे स्थान पर। तो विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में बजरंग पुनिया अभी भी दूसरे स्थान पर बरकरार है। अब यहाँ पे बात आई बजरंग पुनिया की, तो दूसरे स्थान पर होने के कारण अगले साल होने वाले टोक्यो ओलंपिक, अगले साल जो टोक्यो ओलंपिक होने वाले हैं उसमें शीर्ष चार में इसको स्थान मिलना लगभग तय माना जा रहा है। और रूस के ओलंपिक चैंपियन गदजी मुराज रसीदोव, क्या है? गजदी मुराद रसीदोव पैंसठ किलोग्राम वर्ग में साठ अंक के साथ, याद रखिएगा साठ अंक के साथ प्रथम स्थान पर। बजरंग पुनिया दूसरे स्थान पर, प्रथम स्थान पर कौन है? गदजी मुराद रसीदोव, जो कि रूस के हैं, और पैंसठ किलोग्राम वर्ग में साठ अंक के साथ प्रथम स्थान पर है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार द्वारा डायग्नोस्टिक किट के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। किसी निर्यातक को बाहर जाने वाले सभी शिपमेंट के लिए उसकी अनुमति अथवा लाइसेंस लेना पड़ेगा। तो विदेश व्यापार निदेशालय के द्वारा जो है उन्हें लाइसेंस दिया जाएगा। लेकिन ये जब वीडियो बन रही, ये जब घटना हुई थी तो उस समय ये लगाया गया था, लेकिन अभी फिलहाल इससे जो है प्रतिबंध को हटा भी दिया गया, ये भी आप याद रखिएगा। क्योंकि ये क्वेश्चंस की सीरीज है, सप्ताह भर में हुई घटना पहले लगाई गई फिर हटाई गई, तो ये आपको याद रखना है। तो यह क्यों लगाया गया था? तो यह कोरोना के बढ़ते मामले के मद्देनज़र निर्णय लिया गया था। अब निर्यातक को डीजीएफटी यानी कि विदेश व्यापार निदेशालय से यानी कि डीजीएफटी से लाइसेंस प्राप्त करना अनिवार्य कर दिया गया था। विदेश व्यापार महानिदेशालय का मुख्यालय कहाँ है, आपको ये याद रखना है, ये है नई दिल्ली में। डायग्नोस्टिक किट वे सभी माध्यम जिनके जरिए रोगों की जांच की जाती है। डायग्नोस्टिक किट क्या होता है? तो वे सभी माध्यम होते हैं जिसके जरिए रोगियों की जांच की जाती है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस दिवंगत खिलाड़ी को अमेरिका में Naismith Memorial basketball of basketball hall of fame में शामिल किया गया है? इसका सही जवाब है कोबरे ब्रायंट। कोबरे ब्रायंट को Naismith Memorial basketball hall of fame में शामिल किया गया है। ये जो है कोबरे ब्रायंट, ये बास्केटबॉल के खिलाड़ी थे। किसके थे? बास्केटबॉल के। इन्हें Naismith Memorial basketball hall of fame में शामिल कर लिया गया है। 26 जनवरी 2002 को, याद रखिएगा 26 जनवरी 2002 को हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इसकी मृत्यु हो गई थी। हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इसकी मृत्यु हो गई थी। ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो ये अमेरिका के खिलाड़ी। कहाँ के हैं? अमेरिका के। और यहाँ पे बात आई अमेरिका की, तो अमेरिका की कैपिटल कहाँ है? Washington DC. अमेरिका की कैपिटल कहाँ है? Washington DC. तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने कोविड 19 की वजह से उत्पन्न परिस्थितियों को देखते हुए हाल ही में किस पोर्टल में संशोधन किया है? इसका सही जवाब है ई नाम पोर्टल। तो यह पोर्टल अब है क्या? तो यह पोर्टल व्यापारियों को किसी दूर स्थित स्थान से बोली लगाने तथा किसानों को मोबाइल आधारित भुगतान करने की सुविधा प्रदान करता है। दूर स्थित जगह से वो बोली लगा सकता है, अपनी जो भी फसल है उसकी कीमत लगा सकता है और मोबाइल आधारित भुगतान वो कर सकता है। इसलिए इसको नाम दिया गया है ई नाम पोर्टल। यह पोर्टल किसानों को अपने खेत के पास से ही बेहतर कीमत पर फसल बेचने में मदद करेगी। याद रखिएगा, बेहतर कीमत पर फसल को बेचने में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये ई नाम पोर्टल। किसके लिए? किसानों के लिए। अब यहाँ पे हम ये देखेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई थी। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी? 1947 में। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तीन बार ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले विल विदर का निधन हो गया, वो किस देश के थे? तो वे अमेरिका थे, अमेरिका के थे। ये हैं विल विदर जिनका निधन हो चुका है। ये क्या करते थे? तो ये अमेरिका के गीतकार, गायक, गिटार वादक और तीन बार ग्रैमी पुरस्कार के विजेता थे। इतनी खूबियां थी इनमें, गीतकार, गायक और गिटार वादक। और अब यहाँ बात आई अमेरिका की, तो अमेरिका की कैपिटल वाशिंगटन डीसी, अमेरिका की कैपिटल वाशिंगटन डीसी। और अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? Donald Trump, Donald Trump. तो इतनी जानकारी यहाँ से मिल सकती थी और आपको वीडियो देखते देखते ये सारी चीज़ें याद हो जाएगी, बस आप पूरी वीडियो देखें। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी में पूर्णकालिक सदस्य के रूप में माधवी पुरी बुच के कार्यकाल को कितने महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? तो माधवी पुरी बुच के कार्यकाल को छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। अब यहाँ पे बात आई सेबी की, तो सबसे पहले सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Securities and exchange board of India. एक बार फिर से, securities and exchange board of India. अब यहाँ पे बात रही माधवी पुरी बुच की, थोड़ा सा इसके बारे में, इसके पर्सनल के बारे में जानते हैं। माधवी पुरी बुच के, तो ये सेबी की पूर्णकालिक सदस्य बनने वाली पहली महिला थी, इसलिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेबी की पूर्णकालिक सदस्य बनने वाली पहली महिला। ये सेबी में बोर्ड सदस्य के रूप में भी, बोर्ड सदस्य के रूप में भी शामिल होने वाली निजी क्षेत्र की पहली महिला है, इसलिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पे बात आई सेबी की। तो सेबी के अध्यक्ष भी याद रखना है आपको, कौन है वर्तमान में? अजय त्यागी। अजय त्यागी सेबी के अध्यक्ष हैं। और सेबी का मुख्यालय कहाँ है? तो यहाँ आप देख सकते हैं, सेबी का मुख्यालय है मुंबई में। स्थापना कब हुई है? तो 12 अप्रैल 1992 को, 12 अप्रैल 1992 को इसकी स्थापना हुई थी। इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने लोगों को सैनिटाइज करने के लिए भी सेफ ट्यूनल लगाई है? भी सेफ ट्यूनल, तो इसका सही जवाब है तेलंगाना। तो अभी तेलंगाना सरकार ने लोगों को सैनिटाइज करने के लिए भी सेफ ट्यूनल लगाई है। अब यहाँ पे बात आई कि ये भी सेफ ट्यूनल क्या है, इसके बारे में जानते हैं। तो इस सैनिटाइजिंग ट्यूनल को राज्य के पुलिस महानिदेशक कार्यालय में लगाया। कहाँ पे लगाया गया? पुलिस महानिदेशक कार्यालय में। और ये जो ट्यूनल है, इस ट्यूनल में स्प्रे के रूप में घुलनशील बहुलक, क्या? घुलनशील बहुलक और आयोडीन, और आयोडीन का मिश्रण शामिल किया गया है। इस घोल को सार्स, आपने एक विषाणु का नाम सुना होगा, सार्स और इबोला, तो सार्स और इबोला जैसे वायरस के खिलाफ बहुत प्रभावी माना जाता है। ठीक है, अब बात आई यहाँ पर तेलंगाना की। तो तेलंगाना के सीएम कौन है? तो तेलंगाना के सीएम है के चंद्रशेखर राव, ये हैं तेलंगाना के सीएम। राज्यपाल कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन, तमिलसाई सौंदरराजन। और कैपिटल कहाँ है? हैदराबाद। कैपिटल कहाँ है? हैदराबाद। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सरकार है, अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किन किन क्षेत्रों के संगठनों के साथ मिलकर कोविड नाइन्टीन से संबंधित प्रतिक्रिया गतिविधियों के समन्वय के लिए एक सशक्त समूह का गठन किया है? तो इन्होंने किनके किनके साथ मिलकर जो है एक सशक्त समूह का गठन किया है, एक समूह बनाया गया है। ये समूह अब जो है कोरोना से जुड़ी हुई सभी समस्याओं पे ध्यान रखेगी। तो इस समूह का नाम आपको बताना है। इस समूह में तीन क्षेत्र हैं, एक निजी क्षेत्र, गैर सरकारी संगठन और अंतर्राष्ट्रीय संगठन, जो कि कोविड नाइन्टीन से लड़ने में एक सशक्त समूह बनाकर अब काम करेंगे। तो अब यहाँ पे बात आई कि इसकी अध्यक्षता, यानी कि ये जो समूह है इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता की थी नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत। किसने? नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत। अब बात रही यहाँ पर नीति आयोग की। नीति में नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? तो national institution for transforming India, national institution for transforming India, ये होता है नीति का फुल फॉर्म। अब नीति की स्थापना कब हुई थी यह याद रखना है, 1 जनवरी 2015 को। और नीति का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत को पीपीई किट प्रदान करने की घोषणा की है? तो पीपीई प्रदान करने की घोषणा की है चाइना ने। किसने की है? चीन ने। तो चीन ने भारत को एक लाख सत्तर हजार व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, यही हुआ पीपीई, व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण प्रदान करने की घोषणा की है। और इसमें कौन-कौन से सामान जो है प्रदान करेगा वो, तो इसमें दस्ताने, gown, hand cover, shoe cover, mask, face shield, goggles इत्यादि शामिल किए जाएंगे। अब इसके बाद बात आई यहाँ पर चीन की, तो चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। कहाँ है? बीजिंग। और चीन के प्रेसिडेंट कौन है? तो ये हैं चीन के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग। कौन है? शी जिनपिंग। चीन की मुद्रा क्या है? रॉन मिनबी, रॉन मिनबी। और चीन की जनसंख्या की बात की जाए 1.386 बिलियन 2017 की जनगणना के अनुसार। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना वायरस महामारी के समाधान के लिए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय एमएचडीआर और एआईसीटीई के इनोवेशन सेल द्वारा छात्रों के लिए कौन सा ऑनलाइन चैलेंज लॉन्च किया गया है? तो इस चैलेंज का नाम है समाधान चैलेंज। किसका नाम है? समाधान चैलेंज। तो इस चैलेंज का काम क्या है? तो यह चैलेंज कोरोना को मात देने हेतु चला गया है। किसके लिए? कोरोना को मात देने हेतु। अब यहाँ पे बात आई एमएचडीआर और एआईसीटीई की, तो इसकी बात हम लोग करते हैं। तो एमएचडीआर यानी क्या हुआ? मानव संसाधन विकास मंत्रालय, यानी कि ministry of human resources development. इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 दिसंबर 1985 को। 26 दिसंबर 1985। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। एमएचडीआर मंत्री वर्तमान में कौन है? डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। ये हैं डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। उसके बाद बात आई एआईसीटीई की, तो एआईसीटीई का फुल फॉर्म क्या होता है? All India Council for Technical Education. इसकी स्थापना कब हुई है? नवंबर 1945 में। और इसके अध्यक्ष कौन है? अनिल सहस्त्रबुद्धे। कौन है? अनिल सहस्त्रबुद्धे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना महामारी के कारण किस देश में 6 मई 2020 तक, यानी कि 6 मई 2020 तक आपातकाल की घोषणा की गई है? इसका सही जवाब है जापान में। जापान में 6 मई 2020 तक आपातकाल की घोषणा कर दी गई है। अब यहाँ पे बात आई जापान की, तो जापान की कैपिटल कहाँ है? टोक्यो। जापान की कैपिटल कहाँ है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? तो जापानी येन, जापानी येन। और जापान के पीएम कौन है? शिंजो अबे, शिंजो अबे, ये है शिंजो अबे, जापान के पीएम। जापान के संसद का क्या नाम है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो जापान की संसद का नाम है डायट। क्या है? डायट। तो ये है मैप में जापान। इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए किस प्लान को लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है फाइव टी प्लान। तो फाइव टी प्लान क्या है? तो ये ये प्लान जो है दक्षिण कोरिया की तर्ज पर है। इसे पहले दक्षिण कोरिया ने लागू किया था। इस प्लान प्लान में होता क्या है ये आपको जानना जरूरी है। इस प्लान में testing, treatment, tracing, team work तथा ट्रैकिंग का उपयोग होता है। किसका? फाइव टी यानी कि testing, treatment, tracing, team work तथा ट्रैकिंग। सब में जैसे कि टेस्टिंग है, टेस्टिंग में भी शुरू वाला वर्ड क्या होगा? टी। ट्रीटमेंट में भी टी, ट्रेसिंग में भी टी। तो इस तरह से फाइव टी का एक कॉम्बिनेशन जो है बनता है, इसी कारण से इसे फाइव टी नाम दिया गया है। और इसके तहत आपको याद रखना है एक लाख लोगों की रैपिड टेस्टिंग होगी, एक लाख लोगों की। अब बात आई यहाँ पर दिल्ली की, तो दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। दिल्ली के सीएम कौन है? तो दिल्ली के सीएम है सीएम है अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल ये हैं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल। अब दिल्ली में कुछ प्रसिद्ध आकर्षक स्थल भी हैं, आपको उसका भी नाम याद रखना है, लाल किला, कुतुब मीनार, इंडिया गेट, जो कि दिल्ली के आकर्षक स्थल हैं। और इस बार केजरीवाल ने सत्तर में से बासठ सीटों पर जीत हासिल की है, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस सोशल नेटवर्क ने अग्रेषित संदेशों को साझा करने को एक लिमिट चैट तक सीमित कर दिया है, एक लिमिट चैट तक? तो इसका सही जवाब है व्हाट्सएप। यानी कि व्हाट्सएप पे अब आप किसी भी मैसेज को एक से अधिक व्यक्ति को एक बार में फॉरवर्ड नहीं कर सकेंगे, एक से अधिक व्यक्ति को एक बार में आप फॉरवर्ड नहीं कर सकेंगे। तो ये क्यों ऐसा किया गया व्हाट्सएप के द्वारा? तो यह गलत सूचनाओं को और गलत खबरों को लगाम लगाने हेतु तो ऐसा किया गया है। तो अब बात यह आई यहाँ पर व्हाट्सएप की, तो व्हाट्सएप की शुरुआत कब हुई थी? तो व्हाट्सएप की शुरुआत हुई थी तीन मई 2009 को। और इसके सीईओ कौन है? तो इसके सीईओ हैं क्रिस डैनियल्स। क्या है? क्रिस डैनियल्स। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में H L H H L यानी कि sorry H L L life care limited द्वारा कोविड नाइन्टीन के लिए विकसित तीव्र एंटीबॉडी निदान किट का ब्रांड नाम क्या है? तो इसका ब्रांड नाम है मैक्सियोर। ये किसने विकसित किया है? एच एल एल ने। और कोविड नाइन्टीन के लिए विकसित किया गया है इसे, और तीव्र एंटीबॉडी निदान किट है ये।
तो इसे किसने विकसित किया है? मैक श्योर ने। अब ये काम क्या करेगी ये आपको याद रखना है। इस किट की मदद से मरीज के नमूने से 15 से 20 मिनट, मात्र 15 से 20 मिनट में परिणाम प्राप्त किया जा सकेगा। तो यह एक प्रकार की जांच किट है। क्या है? जांच किट है। अब बात आई एच एल एल की, तो एच एल एल क्या है? तो भारतीय स्वास्थ्य सेवा उत्पाद कंपनी है। क्या है? भारतीय स्वास्थ्य सेवा उत्पाद कंपनी। और यह स्थित कहाँ पे है ये आपको याद रखना है। तो ये केरल के तिरुवनंतपुरम में स्थित है। केरल के तिरुवनंतपुरम में ये स्थित है। और इसकी स्थापना कब हुई है? इसकी स्थापना हुई है 1966 में। और एच एल एल के चेयर सह निदेशक अभी कौन है ये आपको याद रखना है। तो के वी गर्ग, के वी गर्ग ये है अभी वर्तमान में एच एल एल के चेयरमैन सह निदेशक। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की एनएसओ ग्रुप ने कोरोना वायरस के प्रसार की निगरानी हेतु एक सॉफ्टवेयर की परीक्षण की जानकारी दी है? तो इसका सही जवाब है इजराइल। तो इजराइल की जो एनएसओ ग्रुप है उसने कोरोना वायरस की निगरानी हेतु एक सॉफ्टवेयर की परीक्षण की जानकारी दी है। तो अब बात आई एनएसओ की, तो यह सूचना जो है एनएसओ समूह के अधिकारी, कार्यकारी अधिकारी द्वारा दी गई थी। यह कोरोना वायरस के संक्रमण की निगरानी के लिए तैयार की गई है। ये कोरोना वायरस के संक्रमण की निगरानी के लिए तैयार की गई है, जिसका परीक्षण अभी अभी हुआ है, जिसका परीक्षण अभी अभी हुआ है। अब बात आई एनएसओ क्या है, तो आपको ये याद रखना है। तो एनएसओ का फुल फॉर्म होता है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिसर्स, यानी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग। एनएसओ की स्थापना कब हुई है? 2005 में। कब हुई है? 2005। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। कार्यपालक कौन है? एनएसओ के कार्यपालक कौन है? राधा विनोद बर्मन, राधा विनोद बर्मन जो एनएसओ के कार्यपालक हैं। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सबसे पुराना और व्यापक रूप से मनाया जाने वाला त्योहार कारागा को रद्द कर दिया गया है? तो ये सही जवाब है इसका कर्नाटक। कर्नाटक ने अभी हाल ही में करागा त्योहार को रद्द कर दिया गया है। करागा त्योहार मनाया क्यों जाता था? तो यह देवी शक्ति के सम्मान में मनाया जाता है। किसके सम्मान में? देवी शक्ति के सम्मान में। यह त्योहार बेंगलोर के प्रसिद्ध धर्मराय स्वामी मंदिर में आयोजित किया जाता है। याद रखना है, बेंगलोर के धर्मराय स्वामी मंदिर में। इसे कोरोना वायरस के मद्देनजर इस बार रद्द कर दिया गया है। बात आई कर्नाटक की, तो कर्नाटक के बारे में जानते हैं। कर्नाटक के अभी वर्तमान में सीएम कौन है? B S Yediyurappa, B S Yediyurappa ये है सीएम। कैपिटल क्या है? बेंगलुरु। गवर्नर कौन है? वाजुवाया वाला, वाजुवाई वाला। आधिकारिक भाषा क्या है? कन्नड़ है। कर्नाटक की आधिकारिक भाषा क्या है? कन्नड़। और मुख्य फूल क्या है? कमल है। तो इतने क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के विचारों को आमंत्रित करने के लिए समाधान चुनौती की शुरुआत किसने की है? तो इसका सही जवाब है एम एच डी आर ने। एम एच डी आर ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के विचारों को आमंत्रित करने के लिए समस्या, समाधान चुनौती की शुरुआत की है। बात आई समाधान चुनौती की, यह क्या होता है? तो यह कोरोना वायरस महामारी और इसी प्रकार की कोई और आपदा अगर आती है तो उसका त्वरित समाधान हो, इसके लिए इसकी क्षमता के लिए परीक्षण लेना आवश्यक होता है और ये परीक्षण ऑनलाइन चैलेंज के रूप में होता है। इसमें क्या होता है कि इसमें चैलेंज लेने वाले जो भी छात्र होंगे वो त्वरित समाधान हेतु उपाय को खोजेंगे और उसे विकसित भी करेंगे। तो यह है, ये क्या है? तो समाधान चुनौती है। तो अब बात आई यहाँ पर एम एच डी आर की। तो एम एच डी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? Ministry of human resources development, ministry of human resources development. इसका स्थापना कब हुई है? 26 सितंबर 1985 में। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। अभी वर्तमान में M H R D minister कौन है, ये आपको याद रखना है। तो ये है डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने प्रत्येक संभाग के मुख्यालयों में कोविड नाइन्टीन परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित करने की घोषणा की है? इसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश ने। तो जितना भी उसका संभाग है, जितने भी मुख्यालय हैं, वहां पर कोविड नाइन्टीन परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित की जाएगी। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। तो अब बात रही यहाँ पर कि राज्य के जितने भी 75 जिले हैं उत्तर प्रदेश में, सबों में संग्रह के केंद्र शुरू करने में भी उत्तर प्रदेश को कामयाबी मिल चुकी है। तो इस कामयाबी को देखते हुए उन्होंने एक और कार्य शुरू किया है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, कोविड नाइन्टीन परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित करना। अब बात आई उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के बारे में जानते हैं। उत्तर प्रदेश की कैपिटल कहाँ है? लखनऊ। कहाँ है? लखनऊ। सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल। इतने क्वेश्चन यहाँ से बनते थे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को दिए हुए, दिए जाने वाले वित्त पोषण पर रोक लगा दी है? तो डब्ल्यू एच को अमेरिका के द्वारा वित्त पोषण दिया जाता था, लेकिन अब अमेरिका ने वित्त पोषण देने से मना कर दिया गया है। पहले आप जानें कि वित्त पोषण क्या होता है। तो वित्त पोषण यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन को संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा बड़ी मात्रा में धन प्राप्त होती होती थी। इसे हम लोग क्या कहते हैं? वित्त पोषण कहते हैं। तो अमेरिका ने डब्ल्यू एच पर डब्ल्यू एच ओ पर आरोप लगाया है कि वह कोरोना महामारी जो दुनिया में फैली हुई है, इसके दौरान केवल चीन पर केंद्रित रहा है, यानी उसकी दृष्टि केवल चीन पर है, बाकी को वो नज़रअंदाज कर रहा है। ये आरोप है अमेरिका का। किस पर है? डब्ल्यू एच ओ पर। तो अमेरिका ने और एक आरोप लगाया है, अमेरिका ने यह भी आरोप लगाया है कि डब्ल्यू एच ओ चीन की राजनीतिक कठपुतली बनकर रह गया है। तो इन दोनों आरोपों के कारण क्या किया अमेरिका ने, उन्हें वित्त पोषण देने से मना कर दिया है। तो अब बात आई यहाँ पर अमेरिका की। अमेरिका की कैपिटल आपको याद रखना है Washington DC. Washington DC. President कौन है? Donald Trump. और इसमें एक और बात आई डब्ल्यू एच ओ। तो डब्ल्यू एच ओ का मतलब क्या होता है? World health organisation. स्थापना कब हुई है डब्ल्यू एच ओ की? तो 7 अप्रैल 1948 को स्थापना हुई है। और इसका मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। कहाँ है? Geneva Switzerland. W H O के हेड कौन है? Tedros Adhanom. Tedros Adhanom. तो ये थे डब्ल्यू एच ओ। उसके बाद यहाँ पे बात आई चीन की। तो चीन के बारे में जानते हैं। चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। कहाँ है? बीजिंग है। और प्रेसिडेंट कौन है? शी जिनपिंग। शी जिनपिंग। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो इससे पहले नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले आपको आज का प्रश्न यहाँ पे दिया जा रहा है। हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी पत्रकार का पत्रकार का न्यूयॉर्क में कोविड नाइन्टीन की वजह से निधन हो गया है? इसका जवाब हमारे आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उड़ीसा के बाद अब किस राज्य सरकार ने लॉकडाउन की अवधि को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है? इसका सही जवाब है पंजाब ने। तो पंजाब सरकार ने अभी उड़ीसा के बाद लॉकडाउन की अवधि को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है। तो अब जानते हैं यहाँ पर, अब बात आई पंजाब सरकार की। तो पंजाब के बारे में जानते हैं। तो पंजाब की कैपिटल कहाँ है? चंडीगढ़। कहाँ है? चंडीगढ़। पंजाब के सीएम कौन है? अमरिंदर सिंह। अमरिंदर सिंह ये है पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह। पंजाब के गवर्नर कौन है? विजेंद्र पाल सिंह बदनौर। विजेंद्र साल विजेंद्र पाल सिंह बदनौर। तो इतने क्वेश्चन ये हैं पंजाब के मैप। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मेडिकल क्षेत्र के अंतर्गत डॉक्टरों, नर्सों, स्टाफों तथा इससे जुड़े अन्य कार्यकर्ताओं की सैलरी दोगुनी करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही जवाब है भारत सरकार ने। भारत सरकार ने जितने भी मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं उनकी सैलरी दोगुनी करने का निर्णय लिया है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ICMR Indian Council for Medical Research के अध्ययन के अनुसार कितने प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो किसी के संपर्क में नहीं आए तथा जिसकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री भी नहीं है, फिर भी इसके बावजूद ये कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं? तो इसका सही जवाब है थर्टी नाइन पॉइंट टू। तो ये बहुत ही गंभीर समस्या है कि ट्रैवल हिस्ट्री नहीं होने के बावजूद, किसी के संपर्क में नहीं आने के बावजूद thirty nine point two percent ऐसे लोग हैं जो कि कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। तो आईसीएमआर क्या होता है? Indian Council for Medical Research. और ये जो आई, ये जो रिपोर्ट है, ये आईसीएमआर ने इस स्टडी को इंडियन जनरल मेडिकल रिसर्च में प्रकाशित किया था। कहाँ पे प्रकाशित किया था? तो इंडियन जनरल मेडिकल रिसर्च में प्रकाशित किया था। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना संक्रमण के कारण किस ओलंपिक फाइनलिस्ट का निधन हो गया है? तो दोनातो साबिया, दोनातो साबिया का अभी हाल ही में कोरोना संक्रमण के कारण निधन हो गया है। अब यहाँ दोनातो साबिया के बारे में जानते हैं, ये कहाँ के थे? इटली के थे। दोनातो साबिया ने 800 मीटर रेस में उन्नीस सौ चौरासी की यूरोपियन इंडोर चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था। तो क्या जीता था? स्वर्ण पदक जीता था यूरोपियन इंडोर चैंपियनशिप में। उन्नीस सौ चौरानवे की यूरोपियन इंडोर चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था। ये पहले ओलंपिक फाइनलिस्ट हैं जिसकी कोरोना से मृत्यु, ये भी आपको याद रखना है क्योंकि पहले आ, हमेशा एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण रखते हैं। प्रथम यानी कि फर्स्ट, ये पहले ओलंपिक फाइनलिस्ट हैं जिसकी कोरोना से मृत्यु हुई है। अब बात आई यहाँ पर कि यहाँ इटली की कैपिटल कहाँ है? तो इटली की कैपिटल है रोम। कहाँ है? रोम है। इटली के पीएम कौन है? तो जीएसएपे कॉन्टे, जीएसएपे कॉन्टे। और प्रेसिडेंट कौन है यहाँ के? सर्जियो मट्रेला, सर्जियो मट्रेला। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना के कारण 22 दिन में 226 दौलतमंद व्यक्तियों, व्यक्ति फोर्ब्स की सूची से बाहर हो गए हैं। मुकेश अंबानी अब इस सूची पे किस स्थान पे हैं? तो मुकेश अंबानी अब इस सूची में 21वें स्थान पे पहुंच चुके हैं। अब यहाँ पे बात आई, ये तो थे कि मुकेश अंबानी 21वें स्थान पर है, पहले स्थान पर दूसरे स्थान पे कौन है? तो आपको ये भी बात याद रखना है कि मुकेश अंबानी का स्थान पहले तेरहवां था, तो ये तेरहवें से इक्कीसवें स्थान पे पहुंच चुके हैं। और इसकी संपत्ति में कुल 5.7 अरब डॉलर की गिरावट आ गई है, 5.7 अरब डॉलर। इसमें माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स दूसरे नंबर पर हैं। दूसरे नंबर पर कौन है? माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स, ये भी दूसरे नंबर पर है। तो पहले नंबर पर कौन है? तो अमेजन के जो सीईओ हैं, अमेजन के सीईओ जेफ बेजोस, वो अभी लगातार शीर्ष पे बने हुए हैं, शीर्ष स्थान पर बने हुए हैं। अब यहाँ बात आई माइक्रोसॉफ्ट। तो माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना कब हुई है? 1975। कब हुई है? 1975। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? Bill Gates. कौन है? Bill Gates. और अमेजन की स्थापना कब हुई है? 1994 में अमेजन की स्थापना हुई है। अब यहाँ पे इन तीनों के पिक्चर्स आपको दिखाई दे रहा होगा। ये जो पहले नंबर पर है वो कौन है? तो ये है जेफ बेजोस। कौन है? Jeff Bezos. और ये कौन है? ये है बिल गेट्स। और ये कौन है? ये है मुकेश अंबानी। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ने सीनियर सिटीजन के लिए कौन से ऐप लॉन्च किए हैं? तो इन्होंने अभी हाल ही में सेफ सीनियर ऐप लॉन्च किया है। सेफ सीनियर ऐप, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा। यह बुजुर्गों में कोरोना के शुरुआती लक्षणों का पता लगाएगी। क्या करेगी? बुजुर्गों में कोरोना के शुरुआती लक्षण जो होंगे उनका पता लगाएगी। यह एक प्रिडिक्ट, प्रिडिक्टिव एनालिसिस टूल है। इसे क्या कहेंगे? प्रिडिक्टिव एनालिसिस टूल। और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म कंपनी का नाम क्या आपको याद रखना है। ये जो सैफ सीनियर ऐप है ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ने लॉन्च किया है, तो इस प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? इसका नाम है सीनियरिटी। क्या है? सीनियरिटी। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आई I S C यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस तथा आई I T यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने मिलकर कौन सा ऐप लॉन्च किया है? आई I S C और आई I T ने मिलकर कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है गो कोरोना गो एंड संपर्क ओमीटर। तो ये दोनों ऐप जो है अभी लॉन्च किया गया है। किनके द्वारा? तो आई I S C और आई I T के द्वारा। और इसमें क्या होगा कि इस ऐप को जीपीएस और ब्लूटूथ, यह जो ऐप है जीपीएस और ब्लूटूथ का यूज करता है और ये बताएगा, ये ऐप बताएगा कि यूजर ने कोरोना संक्रमितों या संदिग्धों के साथ यात्रा की है अथवा नहीं की है। तो कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? Go corona go app launch किया गया है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सार्क ने सदस्य देशों को कोविड नाइन्टीन परियोजनाओं के लिए कितनी राशि का आवंटन किया है? तो अभी फिलहाल सार्क ने फाइव मिलियन डॉलर राशि का आवंटन किया है। किसके लिए? तो कोविड नाइन्टीन परियोजनाओं के लिए फाइव मिलियन डॉलर का आवंटन किन किनके द्वारा किया गया है? सार्क के द्वारा किया गया है। अब यहाँ पे आई बात सार्क की, तो सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है? South Asian Association for Regional Cooperation. South Asian Association for Regional Cooperation. SAARC में सदस्य देशों की संख्या कितनी याद रखना है आपको? आठ है। कौन कौन से देश हैं? भारत, भूटान, मालदीव, नेपाल नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो सार्क का मुख्यालय है काठमांडू में। काठमांडू कहाँ पड़ता है? नेपाल में। उसके बाद सार्क के महासचिव कौन है? एल्सा रुवान वेराकुन। एल्सा रुवान वेराकुन, ये है सार्क के महासचिव। अब बात आई सार्क की। सार्क की स्थापना कब हुई है? तो 8 दिसंबर 1985, यानी 8 दिसंबर 1985 में सार्क की स्थापना हुई है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एल एंड टी ने उन्नत आईआईटी नेटवर्क स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो अभी एल एंड टी ने भारतीय सेना के साथ समझौता किया है। किनके साथ? भारतीय सेना के साथ। इसके अंतर्गत सुरक्षा बलों के नेटवर्क को संचालित करने हेतु एक उन्नत आईटी सक्षम प्रणाली स्थापित की जाएगी। क्या की जाएगी? आईटी सक्षम प्रणाली स्थापित की जाएगी। क्या करने के लिए? तो सुरक्षा बलों के नेटवर्क को संचालित करने के लिए। तो ये निर्णय किसने लिया है? एल एंड टी ने लिया है। तो L and T technology service. तो L and T technology service का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है, Larsen and Toubro. Larsen and Toubro. उसके बाद इसका मुख्यालय कहाँ है? वडोदरा गुजरात में इसका मुख्यालय है। इसके सीईओ कौन है? Doctor Keshab Panda. Doctor Keshab Panda इसके सीईओ हैं। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अरुणाचल प्रदेश ने कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इन्होंने अभी अभी कोविड केयर ऐप लॉन्च किया है। कौन सा ऐप? कोविड केयर ऐप। यह ऐप उपयोगकर्ताओं के स्वास्थ्य की जानकारी देगी। कोविड केयर ऐप की खूबी है कि यह स्वास्थ्य की जानकारी देगी। यह शरीर के तापमान के साथ साथ कोरोना के लक्षणों की जांच करने में सक्षम होगी। तापमान भी मापेगी और कोरोना के लक्षण को भी जांच करेगी। अब बात आई यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश की। तो अरुणाचल प्रदेश के अभी सीएम कौन है? पेमा खांडू। पेमा खांडू ये हैं अरुणाचल प्रदेश के सीएम पेमा खांडू। यहाँ के गवर्नर कौन है? B D Mishra. B D Mishra. तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, ट्राइफेड ने किसके साथ मिलकर एस एच जी यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप समूह के लिए डिजिटल संचार रणनीति विकसित की है? तो अभी इन्होंने यूनिसेफ के साथ मिलकर डिजिटल संचार रणनीति विकसित की है। तो यह नीति क्या करेगी, ये बात जानना आपको आवश्यक है। तो यह रणनीति डिजिटल अभियान को बढ़ावा देने के लिए है। यह नीति डिजिटल अभियान को बढ़ावा देने के लिए। और यह डिजिटल अभियान किन के लिए है? तो सेल्फ हेल्प ग्रुप की जितनी भी महिलाएं हैं, उनके केंद्रों पर, सेल्फ हेल्प ग्रुप केंद्रों पर डिजिटल मीडिया सामग्री प्रदान की जाएगी। ये इसका उद्देश्य है। और एस एच जी का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी स्वयं सहायता समूह। उसके बाद इसमें बात आई ट्राईफेड की, तो ट्राईफेड का फुल फॉर्म क्या होता है? Tribal cooperative marketing development federation of India. Tribal cooperative marketing development federation of India, तो ये होता है ट्राईफेड का फुल फॉर्म। उसके बाद इसी में बात आई यूनिसेफ की, तो ये जो यूनिसेफ का लोगो आपको दिख रहा है, तो यूनिसेफ की स्थापना कब हुई है? 1946 में। यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। कहाँ है? न्यूयॉर्क में। यूनिसेफ के अध्यक्ष कौन है? तो H E Rabab Fatima, H E Rabab Fatima. अब आपके लिए आज का प्रश्न है, इन्हें आप इस प्रश्न का जवाब आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज का प्रश्न है, हाल ही में विजडन द्वारा किस ऑलराउंडर को विश्व में 2020 का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर यानी लीडिंग क्रिकेटर का खिताब दिया गया है? ये खिताब किनके द्वारा दिया गया है? विजडन के द्वारा। तो किनको दिया है ये आपको हमारे कमेंट बॉक्स में लिखना है, तो जल्दी से इसमें कमेंट करें। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने ओडिशा और पंजाब के बाद कोरोना के मद्देनजर लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है? इसका सही जवाब है ओडिशा और पंजाब के बाद महाराष्ट्र और बंगाल ने, दोनों ने मिल, दोनों ने लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक के लिए बढ़ा दिया गया है। अब यहाँ बात आई महाराष्ट्र और बंगाल की, तो सबसे पहले बात महाराष्ट्र की करते हैं। महाराष्ट्र के सीएम कौन है अभी? उद्धव ठाकरे। कौन है? उद्धव ठाकरे। कैपिटल कहाँ है? मुंबई। गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी। इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। फिर आते हैं बंगाल की ओर, तो बंगाल के सीएम कौन है? ममता बनर्जी। कैपिटल कहाँ है? कोलकाता। गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़। इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ की परंपरा दरबार मूव को टाल दिया गया है, जिसके अंतर्गत हर साल सचिवालय, सरकार और हाई कोर्ट को सर्दियों में श्रीनगर से जम्मू और गर्मियों में जम्मू से श्रीनगर कर दिया जाता था। इसका सही जवाब है जम्मू कश्मीर। ये है मैप में जम्मू कश्मीर। अब यहाँ पे बात आई कि इस परंपरा के बारे में थोड़ी सी जानते हैं कि इस परंपरा को 1872 ईस्वी में महाराज रणवीर सिंह ने शुरू किया था और इस पर हर साल लगभग 100 करोड़ रुपए खर्च किए जाते थे। और 150 साल के इतिहास में पहली बार जो है जम्मू कश्मीर में ये दरबार मूव नहीं होगा, इसे टाल दिया गया है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एप्पल और किस कंपनी ने कोरोना के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए एक साथ मिलकर ऐसी तकनीक पर काम कर रहे हैं जो कोरोना के संक्रमण की ट्रेसिंग कर सकेगी? तो एप्पल और गूगल ने मिलकर अभी एक ऐसी तकनीक पर काम कर रहे हैं जो कोरोना के संक्रमण की ट्रेसिंग करेगी। तो अब यहाँ बात आई एप्पल और गूगल की, तो इनसे बहुत सारे क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन्हें आपको याद रखना है। इनसे जुड़े हुए क्वेश्चंस, जैसे कि एप्पल के सीईओ कौन है अभी वर्तमान में? तो एप्पल के सीईओ हैं टिम कुक। कौन है? Tim Cook. और गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। सुंदर पिचाई। इसके बाद गूगल से एक और क्वेश्चन है, गूगल के संस्थापक कौन है? तो इनके संस्थापक दो लोग हैं, दोनों ने मिलकर इनकी स्थापना की थी। जैसे कौन-कौन? लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन। ये हैं एप्पल के संस्थापक टिम कुक, ये हैं गूगल के संस्थापक सुंदर पिचाई। और यहाँ जो दो चेहरा आपको दिख रहा है इसमें एक लैरी पेज है और सर्गेई ब्रिन है, जिन्होंने गूगल की स्थापना की थी। इन्हें गूगल के संस्थापक कहा जाता है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ऑनर ब्लैकमैन का निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से जुड़ी हुई थी? तो ये सिनेमा से जुड़ी हुई थी। ये है ऑनर ब्लैकमैन और ये हॉलीवुड की प्रसिद्ध एक्ट्रेस थी, जिनका कि चौरानवे वर्ष की आयु में अभी हाल ही में निधन हो गया है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आई क्यू एयर के डाटा के अनुसार दुनिया के शीर्ष 20 सबसे प्रदूषित शहरों में भारत के कितने शहर शामिल किए गए हैं? तो भारत के दो शहर शामिल किए गए हैं इसमें, मुंबई और कोलकाता। मुंबई और यह है मुंबई की मैप और यह है कोलकाता की मैप। लॉकडाउन के बाद आप जान रहे हैं कि वायु प्रदूषण का स्तर बहुत नीचे गिर गया है। और अभी बात हो रही थी शहरों की, तो कुल 14 शहर भारत के हैं जो इस सूची में शामिल है। इसमें से टॉप मोस्ट टू शहर जो हैं वे कौन-कौन से हैं? मुंबई और कोलकाता। अब यहाँ बात आई महाराष्ट्र और बंगाल की, दोनों की चर्चा करते हैं। तो महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। और गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। आई बात बंगाल की, तो बंगाल की कैपिटल कहाँ है? कोलकाता। कहाँ है? कोलकाता। बंगाल के सीएम कौन है? ममता बनर्जी। और गवर्नर कौन है? तो जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़। इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी के कारण कितने रुपए तक का लंबित टैक्स रिफंड तत्काल जारी करने को कहा है? तो अभी पाँच लाख रुपए तक का लंबित तत्काल लंबित टैक्स रिफंड तत्काल जारी करने को कहा गया है। तो किनके द्वारा कहा गया है? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा। तो अब यहाँ पे बात आई, यह फैसला लिया किसने है? तो यह फैसला आयकर विभाग ने लिया, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट लिया गया। और इनमें करीब चौदह लाख करदाताओं को फायदा होगा। कितने लोगों को? चौदह लाख करदाताओं को फायदा होगा। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के स्कूलों में उन्नीस सौ तिरासी शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशकों की नियुक्ति रद्द कर दी है? तो अभी हरियाणा में उन्नीस सौ तिरासी शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशकों की नियुक्ति रद्द कर दी है। यह है मैप में हरियाणा। और इसकी थोड़ी सी बात चर्चा की ली जाए तो वर्ष 2010 में हरियाणा के स्कूलों में उन्नीस सौ तिरासी शारीरिक प्रशिक्षक अनुदेशकों की नियुक्ति की गई थी, लेकिन इसे हरियाणा तथा पंजाब उच्च न्यायालय ने क्या कर दिया? रद्द कर दिया। अब यहाँ पे बात आई हरियाणा की, तो हरियाणा के सीएम कौन है अभी वर्तमान में? मनोहर लाल खट्टर। ये हैं हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर। गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य, सत्यदेव नारायण आर्य। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 12 अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है 12 अप्रैल को? यह सर्वप्रथम 12 अप्रैल 2011 को मनाया गया था। क्यों? क्योंकि 12 अप्रैल 1961 को पहली मानव अंतरिक्ष उड़ान की तारीख थी। और ये जो पहली मानव थी वो कौन, वो कौन थे? तो वे थे सोवियत नागरिक यूरी गागरिन। ये हैं सोवियत संघ के नागरिक यूरी गागरिन, और इन्होंने ही इस काम को अंजाम दिया था, इसी डेट में दिया था। इसी कारण से 12 अप्रैल को ही हम लोग मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया करते हैं। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, स्ट्रीट चिल्ड्रन यानी सड़कों पर रहने वाले बच्चे के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसके लिए मनाया जाता है 12 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय दिवस, स्ट्रीट चिल्ड्रन के लिए डे। तो इसे मनाया क्यों जाता है, इसका उद्देश्य क्या है? तो ये लाखों जो सड़क पे घूमने वाले बच्चे होते हैं जिनका कोई नहीं होता है, लाखों स्ट्रीट बच्चे जो होते हैं उनकी आवाज़ को बुलंद करने के लिए, अपना अधिकार दिलाने के लिए जो है ये दिवस मनाया जाता है। और ये पहली बार कब मनाया गया था ये आपको याद रखना है। ये पहली बार 12 अप्रैल 2011 को लॉन्च किया गया था, फर्स्ट टाइम। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, एस्केप ने 2020-21 में भारत की जीडीपी कितने रहने का अनुमान लगाया है? तो पॉइंट एट परसेंट जो है भारत की जीडीपी रहने का अनुमान लगाया एस्केप ने। एस्केप का क्या होता है, एस्केप का क्या फुल फॉर्म है? तो economic and social commission for Asia and the Pacific. एक बार फिर से, economic and social commission for Asia and the Pacific, यानी कि एशिया और प्रशांत आर्थिक और सामाजिक सर्वेक्षण। और इन्होंने एक और अनुमान लगाया है कि देश की जो आर्थिक वृद्धि होगी वित्त वर्ष 2021-22 में वो मात्र एक परसेंट आर्थिक वृद्धि, और जीडीपी कितनी होगी? 4.8 परसेंट, वृद्धि एक परसेंट, जीडीपी 4.8 परसेंट। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मौजूदा महामारी के प्रसार को रोकने हेतु अपनी रणनीति हेतु ऑपरेशन शील्ड की शुरुआत की है? तो अभी अभी दिल्ली सरकार ने ऑपरेशन शील्ड की शुरुआत की है। शील्ड का, शील्ड के जितने भी अक्षर हैं S H I E L D, सबका अपना एक अर्थ है, वो अर्थ आपको जानना आवश्यक है। शील्ड में जो एस का अर्थ है वो होता है सीलिंग, एच का होता है होम क्वारंटाइन, आई का होता है आइसोलेशन और ट्रेसिंग, उसके बाद ई का होता है इसेंशियल सप्लाई, एल का होता है लोकल सैनिटाइजेशन और डी का होता है डोर टू डोर चेकअप। तो इसे दिल्ली में 21 क्षेत्रों में पहचान क्षेत्रों के रूप में लागू किया, कितने क्षेत्रों में? 21 क्षेत्रों में इसे लागू किया जाएगा। और अब बात आई दिल्ली की, तो दिल्ली के वर्तमान में सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल। ये है दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कहाँ आरोग्य सेतु आईवीआरएस सुविधा शुरू की है? तो कहाँ शुरू की है ये बताना है आपको। तो ये अभी तमिलनाडु में शुरू की गई है आरोग्य सेतु आईवीआरएस। अब ये है क्या? तो आईवीआरएस सुविधा क्या होता है कि स्मार्टफोन और फीचर फोन में काम करती है, सिर्फ स्मार्टफोन और फीचर फोन में। इसका उपयोग कोविड नाइन्टीन स्थिति को ट्रैक करने में किया जाता है। किसमें किया जाता है? कोविड नाइन्टीन की स्थिति को ट्रैक करने में। और अभी अभी तमिलनाडु ने nine four nine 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 one two three four five number भी जारी किया है, जिस पर मिस कॉल या तो फिर एसएमएस देकर मदद मांगी जा सकती है। और यह जो सुविधा है यह आईआईटी मद्रास और बीएसएनएल ये दोनों ने साथ काम करके विकसित की है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। और यहाँ पे बात आई तमिलनाडु की, तो अभी वर्तमान में तमिलनाडु के सीएम कौन है? तो के पलानीस्वामी, के पलानीस्वामी ये हैं तमिलनाडु के सीएम। उसके बाद तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? विद्यासागर राव, विद्यासागर राव। तो इतने क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते थे। तो इस सीरीज में हमने मोस्ट इम्पोर्टेंट 45 क्वेश्चंस को देखा, और ये जो थे ये कब से कब के थे? तो 7 अप्रैल से 12 अप्रैल 2020 तक के थे। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद होगा और लाभप्रद लगा होगा। अगर आपको ऐसा लगा तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो मिलते हैं फिर अगले डेट में। यहाँ पे सुविधा क्या है कि रोज़ रोज़ाना बेस्ड जो वीडियो डाली ही जाती है, उसके बाद साप्ताहिक एक्सप्रेस के अंतर्गत सप्ताह में एक दिन पूरे सप्ताह के करंट अफेयर्स को एक जगह इकट्ठा करके वीडियो बनाई जाती है। तो अगर आपको ये अच्छा लगता है तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट डे अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।